हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bhaure और मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं ज्योग्राफी और जियोपॉलिटिक्स का एक इंपॉर्टेंट डायमेंशन। I think आप सभी ने न्यूज में जरूर सुना होगा कि अभी जो डेट निकली है तेरह दिसंबर की, ये वो डेट है जब भारत में दो हज़ार एक में पार्लियामेंट पर अटैक करा गया था। यह अटैक किसने करा था तो I think आपने सुना होगा, पाकिस्तान के द्वारा स्पॉन्सर्ड दो टेररिस्ट ग्रुप लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद, LET के नाम से इसे जाना जाता है। ये दोनों आतंकवादी संगठन है पाकिस्तान के और इनके द्वारा भारत की पार्लियामेंट पे अटैक करने का प्रयास करा गया था, हॉस्टेज बनाने का प्रयास करा गया था। इनके पास जो चीजें मिली थी उससे समझ में आया था कि ये पार्लियामेंट के अंदर केवल बॉम्बार्डिंग के इरादे से नहीं, लोगों को हॉस्टेज बनाने के इरादे से प्रवेश करने के लिए आए थे। अब इसके आगे की कहानी समझिए, आप समझें इस चीज को कि भारत ने कैसे इसके बाद रिटेलिएट करा और क्या है वो फ्लॉड। मैं फ्रॉड नहीं कह रहा हूं, फ्लॉड, फ्लॉड मतलब कि जो उतने बेहतर तरीके से कार्य नहीं कर पाया था sundarji doctrine और cold start doctrine. मैं स्पष्ट कर दूं, sundarji doctrine जो है ये डॉक्ट्रिन उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ था बाद में, पहले ही ये काफी सक्सेसफुल रहा था। याद रखिए, मिलिट्री डॉक्ट्रिन्स होते हैं, सैन्य सिद्धांत होते हैं। कोई देश कैसे अपने प्रतिद्वंदी या फिर अपने कॉम्पिटिटर देश के साथ जो है वो कंपटीशन करेगा, कैसे रिटेलिएट करेगा, कैसे अपने आप को बचाएगा, ये सैन्य सिद्धांत बताते हैं। और ये याद रखिए कि ये कोर UPSC से रिलेटेड है, sundarji doctrine और cold start doctrine. अब इस चीज को समझिए, मैं स्टार्ट करूं उसके पहले आपको एक बैकग्राउंड क्लियर करता हूं, ध्यान से समझिएगा कि भारतीय संसद पर जब हमला करा गया था, इसके बाद भारत ने डिसाइड करा कि हम रिटेलिएट करेंगे और पाकिस्तान को इस चीज का आंसर देंगे। और इसके लिए भारत ने एक ऑपरेशन चलाया था। ये ऑपरेशन का हमने नाम रखा था बेसिकली ऑपरेशन पराक्रम। और इस ऑपरेशन पराक्रम में हम करने ये वाले थे कि अपने सारे जो स्ट्राइक कोर्सेस हैं और जो ट्रूप्स हैं, अब यहां ट्रूप्स का मतलब है सैन्य टुकड़ी और स्ट्राइक कोर्सेस का मतलब है जो हिट करने वाले हैं, क्लियर। इन सभी को लेकर आप, आप इस तरीके से समझें कि ये एक इंटरनेशनल बॉर्डर है और इंटरनेशनल बॉर्डर की तरफ हम अपनी सारी आर्मोररी आर्टरी को लेकर बॉर्डर की तरफ तेजी से बढ़ने वाले थे और बढ़ने के बाद पाकिस्तान को सरप्राइज करने का हमारा ये प्लान था। और याद रखिए कि ये वो स्थिति थी जब पाकिस्तान के पास यानी कि इस समय तक न्यूक्लियर वेपन था, हम यहां तक पहुंचना चाह रहे थे और इसके बाद हम स्टैंड ऑफ करते, ये करके हम पाकिस्तान को सरप्राइज करना चाहते थे। पर हमें पता चला कि हम जिस गति से आगे बढ़ रहे हैं, पाकिस्तान को बहुत आराम से समझ में आ गया कि भारत जो है वो अपनी सेना को लेकर बॉर्डर्स पर आ रहा है। और इस समय जब हमें इतना अधिक समय लगा बॉर्डर्स तक पहुंचने के लिए, पाकिस्तान इस समय तक न्यूक्लियर रेडीनेस ला चुका था और भारत के ऊपर प्रेशर बिल्ड करने के लिए इंटरनेशनल कम्युनिटी के पास अप्रोच करके अपने अलायंस को और साथ में वो जिसका स्वयं अलाइन था उसे जो है वो फील्ड तक ले आया था, टेबल तक ले आया था, डिस्कशन तक ले आया था और भारत पर प्रेशर आ चुका था। यानी कि हमारे ट्रूप्स को, हमारे स्ट्राइक कोर्सेज को जितने जल्दी वहां पहुंचना था, सरप्राइज इवेंट क्रिएट करने के लिए हमारे जो ट्रूप्स हैं, हमारे जो स्ट्राइक कोर्सेस हैं, वो उतने जल्दी वहां तक नहीं पहुंच पाए और इवन हमें हफ्तों का समय लग गया। और इससे हमें यह समझ में आया कि हम जिस सैन्य सिद्धांत को फॉलो कर रहे हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट, ये काम नहीं आने वाला आने वाले समय में। कारण क्या है, तो इस चीज को अब आप समझिएगा कि 1971 वो आखिरी समय था जब हम कन्वेंशनल वॉर एडवांटेजेस, अर्थात हम जिस सामान्य तरीके से सेना के द्वारा युद्ध लड़ा जाता है उसके द्वारा युद्ध लड़के हम अपने डिस्प्यूट पाकिस्तान के साथ सॉल्व कर लेते। इसके पश्चात दोनों के पास ठीक ठाक न्यूक्लियर वेपन आ चुके थे और पाकिस्तान ओपनली, आप इस चीज को समझिए कि पाकिस्तान ओपनली ये बात कहता है कि पाकिस्तान और इंडिया का कोई कंपैरिजन नहीं है डिफेंस में, इंडिया पाकिस्तान से काफी बड़ा है। तो पाकिस्तान और इंडिया की अगर वॉर होती है तो पाकिस्तान के पास केवल एक रास्ता होगा कि पाकिस्तान अपना न्यूक्लियर वेपन निकाले और इंडिया के ऊपर छोड़ दे। और ये पाकिस्तान के पीएम का यूनाइटेड नेशन में ओपन स्टेटमेंट था। और इस चीज को समझिए, एक बार नहीं है, ये बार बार है। और ये भारत के लिए एक बड़ी समस्या है कि पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन है। तो इसका क्या आंसर है? तो क्या भारत केवल और केवल ये सोच कर कि भाई पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन है, पाकिस्तान के द्वारा जो स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है उसे, इसे ये स्टेटमेंट था पाकिस्तान के एक जनरल का, death by thousand cuts, India is a elephant, India एक हाथी है और इस हाथी को हम सीधे किल नहीं कर सकते, इसलिए डेथ बाय थाउजेंड कट्स, हजारों कट्स के थ्रू जो है वो एंडिंग होगी इंडिया की। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये पाकिस्तान के एक जनरल का स्टेटमेंट था। और इसके अगेंस्ट भारत की क्या रेडीनेस है, तो इसको समझिए, हम सेंसिबल नेशन है। हमने जो है वो एक सैन्य सिद्धांत जो sundarji doctrine है उसे छोड़ा और अब भले ही हम ऑफिशियली नहीं मानते पर इसमें कहीं ना कहीं जो है वो सत्यता है कहीं ना कहीं कि भाई cold start doctrine India follow करता है, कोल्ड स्टार्ट सिद्धांत इंडिया फॉलो करता है sundarji doctrine को हटाकर। तो कुल मिला के स्टोरी आपको शायद क्लियर हो चुकी होगी कि भारत ने, भारत के ऊपर जब पार्लियामेंट में अटैक हुआ तो उसके रिटेलिएशन में भारत ने ऑपरेशन पराक्रम चलाया और उस ऑपरेशन पराक्रम के पश्चात हमें समझ में आया कि जिस सिद्धांत को हम फॉलो कर रहे हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट, ये काम का सिद्धांत नहीं है, ये फ्लॉड है। फ्लॉड का मतलब धारविहीन है और हमें नया सिद्धांत और नए तरीके से काम करने की आवश्यकता है, जिसे हमने जो है दो उन्नीस सौ इक्यासी से 2004 तक फॉलो करा, उसे रिप्लेस करके नए सिद्धांत को लेकर आए और ये नया सिद्धांत जो है वो कोल्ड स्टार्ट के नाम से जाना जाता है। अब इस चीज को समझिए, पुराने सिद्धांत में क्या कहा गया था। अब बिफोर I start ध्यान से समझिए कि अगर मैं आपसे कहूं तो भाई ये है इंडिया, ओके, ध्यान से समझिएगा, ये इंडिया है और आप पाएंगे ये गुजरात वाला एरिया, ये प्रायद्वीपीय भारत वाला क्षेत्र। ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि भारत की जो पश्चिमी बॉर्डर्स हैं, जो वेस्टर्न बॉर्डर्स हैं, यहां पर आपको दिखेगा पाकिस्तान। क्लियर? अब जो sundarji doctrine है, ध्यान से समझिएगा, जो sundarji doctrine है या सुंदर जी सिद्धांत था, यह सिद्धांत कहता था कि भारत और पाकिस्तान की बॉर्डर में, अगर मैं रफली यहां पर बनाऊं तो ये अगर भारत और पाकिस्तान की बॉर्डर है तो इन बॉर्डर्स में बेसिकली आपको दिखाई देंगे बॉर्डर के समीप ये है होल्डिंग कोर्स, यानी कि ये वो कोर्स हैं जहां पे हमारी मिलिट्री है और ये जो है हमारी बॉर्डर की सुरक्षा करेगी। क्लियर? बेसिकली सुरक्षा नहीं करती, जब पाकिस्तान अटैक करेगा तो ये जो होल्डिंग कोर्स है ये रोकेंगे पाकिस्तान की सेना को। और पीछे जो है वो स्ट्राइक कोर्सेस हैं जो बॉर्डर से सिग्निफिकेंट दूर होते हैं, इवन ये सेंट्रल पार्ट में होते हैं, काफी दूर होते हैं, और यहां पर हमारी मेन आर्मी होगी, इसे कहा जाता था स्ट्राइक कोर्स, और ये है होल्डिंग कोर्स। अब समझिएगा कि जो हमारी मेन आर्मी जिसके पास फुल आर्मोररी, आर्टरी और डिफेंस इक्विपमेंट है, ये पीछे होती थी और आगे जो है वो होल्डिंग कोर्स होते थे जो पाकिस्तान की सेना के अटैक करने पर, अंदर आने पर उन्हें रोकेंगे। और फिर पीछे से जो है हमारी मेन, या फिर मैं कहूं कि वो आर्मी जिसके पास मेन आर्मोररी, आर्टरी, तोप और ये सब कुछ है, वो आएगी बैटलफील्ड में, यानी कि एक रोकेगी और दूसरी पीछे से आएगी। अब समझिएगा, पाकिस्तान को अगर हमें सरप्राइज करना है या हमें पाकिस्तान के एरिया में प्रवेश करना है तो हमारे मेन कोर्स जो है वो बहुत दूर होते थे बॉर्डर से। अब पाकिस्तान अगर कभी हमारे ऊपर अटैक करेगा तो हम इस डिफेंसिव पोजीशन से शायद उसे रोक लें, पर हम कभी आगे जो है वो स्वयं मूव करने के लिए समय की रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा फील करेंगे। अब ये जो डॉक्ट्रीन था, ये डॉक्ट्रीन इंडिया को फील हुआ कि हमें इसे रिप्लेस करने की जरूरत है और इंडिया ने इसे रिप्लेस करा, और जो रिप्लेसमेंट के बाद आया है उसे कहा जाता है cold start doctrine. अब समझिएगा, ये यूएसए तक कहता है कि भाई ऐसा है, क्लियर है, सैटेलाइट इमेजेस के थ्रू कई बार सर्वेलेंस करा गया भारत का कि भाई ऐसा है एग्जैक्टली, बट हम स्पष्ट कर दें कि हम ऑफिशियली इस चीज को नहीं मानते। लेकिन ये समझिए कि अगर ऐसा है तो एग्जैक्टली क्या करता है इंडिया। तो इंडिया ने डिसाइड कर रखा है कि डियर पाकिस्तान, देखिए ये जो स्पॉन्सरशिप है टेररिज्म की, इसे स्पॉन्सरशिप के अगेंस्ट पाकिस्तान के अगर पाकिस्तान के अगेंस्ट इंडिया अगर कोई एक्शन लेता है तो इंडिया पाकिस्तान के पास केवल एक रास्ता होता है। और पाकिस्तान स्पष्ट कर चुका है कि हमने टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन बना चुके हैं, यानी कि पाकिस्तान जो है वो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन का मतलब क्या है, ऐसे न्यूक्लियर वेपन जिनका आकार छोटा है। तो देखिए पाकिस्तान के ऊपर एक प्रेशर है कि अगर इंडिया के ऊपर न्यूक्लियर वेपन चला दिया जाएगा तो एक बड़ी जनसंख्या को हानि होगी। तो भाई ये चीज पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर क्रिएट करती है, तो पाकिस्तान ने अपने जो न्यूक्लियर वेपन है उन्हें बांटकर छोटा कर लिया है। अब छोटा करने के बाद इन छोटे न्यूक्लियर वेपन से इंडिया के ऊपर अटैक करा जाएगा, कहां पर? तो हमारे स्ट्राइक कोर्सेज पर, जिससे इंडिया का जो है वो पोटेंशियल टू टैकल पाकिस्तान ये कम हो जाए। क्लियर? यानी कि पाकिस्तान अपने साइड से टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन छोड़ेगा जिससे हमारे स्ट्राइक कोर्सेज खराब हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे और इंडिया जो है वो रिटेलिएट नहीं कर पाएगा। अब पाकिस्तान का ये करना हमारे लिए एक बड़ा समस्या का विषय है। अब इसका सोल्यूशन क्या है? तो इसका सोल्यूशन है कि पाकिस्तान को न्यूक्लियर रेडीनेस नाले का समय ही ना मिले। कोई भी देश ऐसा नहीं होगा कि अटैक हुआ और पहली ही बटन वो न्यूक्लियर वेपन की चलाए। पहले तो उसे कोई समय की आवश्यकता होगी जिसमें जिससे वो अपने आप को रेडी कर पाए इस चीज के लिए कि वो न्यूक्लियर वेपन चलाएगा। ये जो रेडीनेस है, बस यही एक भारत के पक्ष में एक प्लस पॉइंट है कि पाकिस्तान फर्स्ट पॉइंट पर ही न्यूक्लियर वेपन नहीं चला सकता। वर्ल्ड लेवल पे एक्सेप्टेंस क्रिएट करने के लिए कुछ समय की आवश्यकता पाकिस्तान को होगी और यही समय इंडिया के लिए जो है वो गेम चेंजिंग है। कैसे? तो इंडिया सेज कि अब ये जो स्ट्राइक कोर्सेज जो इतने दूर बन रखे थे बॉर्डर्स के, इन स्ट्राइक कोर्सेज को लाया जाएगा बॉर्डर के पास, और पास और इवन एकदम पास। अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो स्ट्राइक कोर्सेस हैं ये इतने पास हैं, ये क्या इंडिकेट करता है, पाकिस्तान को कैसा फील होता होगा इस बात पे, आप इस चीज को समझिए कि हरदम इंडिया जो है एक ए के फोर्टी सेवन गन लोड करके पाकिस्तान की तरफ पॉइंट करे हुए है। पाकिस्तान इस बात को कई बार यूनाइटेड नेशन में उठा चुका कि हाउ एग्रेसिव इंडिया इज के बॉर्डर के पास स्ट्राइक कोर्सेस हमेशा जो है रेडीनेस के साथ मौजूद होते हैं। और इस चीज को अगर मैं आपसे कहूं कि यथार्थता यह है कि यूएसए का ये यूएसए के डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स में एग्जैक्टली याद नहीं कर पा रहा हूं कि किस ईयर की ये बात है, पर उनका ये स्टैंड था कि भारत बेसिकली जिस हिसाब से अपने स्ट्राइक कोर्सेज को बॉर्डर के पास जो है मेंटेन करता है, ये इंडिकेट करता है कि भारत की ये स्ट्रेटजी है। ये इंडिया ने नहीं कहा है, ये डिफेंस एक्सपर्ट ने कहा है यूएसए के।
कि भारत की ये स्ट्रेटजी है कि भाई अगर किसी दिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये कहती है कि पाकिस्तान के साइड से कोई अटैक हुआ हो, ईश्वर ना करे कोई अटैक हो, बट अगर कभी पाकिस्तान के साइड से कोई अटैक होता है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑर्डर पे इंडियन आर्म फोर्सेस अपने आप को इस तरीके से मेंटेन करते हैं कि विद इन 48 आवर्स वो ये स्ट्राइक कोर्सेस बॉर्डर को क्रॉस करें और बॉर्डर क्रॉस करने के बाद पाकिस्तान के जो स्ट्राइक कोर्सेस हैं उसे डिस्ट्रॉय करें और डिस्ट्रॉय करने के बाद एक सिग्निफिकेंट एरिया बॉर्डर का ये कैप्चर करते हुए आगे चले जाएं और खुद ही चिल्ला दें युद्ध विराम। यानी कि पाकिस्तान रिटेलिएट करे, अटैक करे, इस सब के पहले हमारे साइड से अटैक होकर कंप्लीट हो जाए, यह कहलाता है क्या? Cold start doctrine. और इस cold start doctrine में हम पाकिस्तान का एक सिग्निफिकेंट एरिया कैप्चर कर लें और कैप्चर करने के बाद वॉर एंड करके नेगोशिएशन स्टार्ट कर दें, खुद ही कह दे कि भाई वॉर खत्म हो चुकी है, अब आइए टेबल पर बैठकर बात करते हैं। अब ना ही पाकिस्तान इससे जो है वो न्यूक्लियर वेपन चला पाएगा और ना ही पाकिस्तान जो है इससे भारत को कोई खास डैमेज कर पाएगा। ये सिग्निफिकेंटली ये वर्क करता है कि भारत 48 आवर्स के अंदर अपने आप को इस तरीके से ट्रूप्स को मेंटेन करता है कि 48 आवर्स के अंदर हम बॉर्डर्स को पेनिट्रेट करते हुए पाकिस्तान की बॉर्डर्स में प्रवेश करें, सिग्निफिकेंट एरिया कैप्चर करें। यहां दो पॉइंट है, एक सिग्निफिकेंट एरिया कैप्चर करें और साथ ही पाकिस्तान के जो पोटेंशियल स्ट्राइक कोर्सेस हैं उसे डैमेज करें, उसे खत्म कर दें। अब जब ये भारत अचीव कर लेगा तो तुरंत भारत जो है, इवन मैं एकदम क्लियर करूं तो हम जो है एक ऐसे देश हैं जिसने कभी भी किसी भी नेशन का कोई भी एरिया ना ही प्रोक्लेम करा और ना ही कैप्चर करने का प्रयास करा। ये केवल और केवल आफ्टर वॉर नेगोशिएशन का एक तरीका होता है। क्लियर है? हमारे और पाकिस्तान के बीच में चार से जो है, अगर मोटा मोटा भी देखें तो बड़े स्तर पर भी देखें तो तीन से चार युद्ध हुए हैं और सारे जो है इंडिया ने क्लीन स्वीप मैनर में विन करे हैं, तब भी हमने किसी एरिया को कैप्चर नहीं करा। यह बताता है कि India is a principle govern nation. This is a pure indication कि हम एक प्रिंसिपल गवर्न नेशन हैं। अब ये जो डॉक्ट्रिन है, ये डॉक्ट्रिन केवल और केवल भारत को पाकिस्तान के अगेंस्ट न्यूक्लियर, पाकिस्तान के पास जो न्यूक्लियर रेडीनेस का टाइम है उसे कम करके, या फिर हम ऐसा कहें कि पाकिस्तान को न्यूक्लियर रेडीनेस ना मिले और हमारा जो एम है, हमारा जो वर्क है वो सक्सेसफुल हो जाए, ये cold start doctrine जो है वो समझाता है। I think आप दोनों के बीच में जो है वो अंतर को समझ चुके होंगे। एक कोल्ड स्टार है और एक जो है सुंदर जी है। सुंदर जी डॉक्ट्रिन अब रिप्लेस हो चुका है। कोल्ड स्टार हम ऑफिशियल मैनर पे तो फॉलो नहीं करते, बट हाँ आप कह सकते हैं कि हम इसको जो है वो काफी हद तक फॉलो तो करते हुए दिखते हैं।
क्लियर है? तो ये बेसिकली हुआ एक एक्सप्लेनेशन रिगार्डिंग पार्लियामेंट पे अटैक के रिटेलिएशन से निकला cold start doctrine कैसे भारत के लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप इसी प्रकार के वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आप अपने सुझाव जो है वो कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। This is pure 24 carat rock solid UPSC content, आपको आने वाले समय में ये काफी हेल्पफुल होगा आंसर राइटिंग के लिए। अगर आप इसी प्रकार से पढ़ना चाहते हैं तो StudyIQ के P2I बैचेस लॉन्च हो चुके हैं। याद रखिए दिसंबर में जो है वो आपको बैच सेकंड दिखाई देगा। और ये जो बैच है इसको अगर आप प्रिवेल करना चाहते हैं तो आप StudyIQ की वेबसाइट पर विजिट करिए और वहां पर जो कॉस्ट लिखा होगा उस कॉस्ट को ना देकर आप जो है वो फैकल्टी कोड, अपने फेवरेट फैकल्टी का जो है वो कोड यूज करिए। और अगर आप इन कोड्स को यूज करते हैं तो सीधा सीधा आपको मैक्सिमम जो डिस्काउंट होता है उस डिस्काउंट पर P2I बैचेस जो है वो मिल जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपके लिए सेशन अच्छा रहा होगा, इंफॉर्मेटिव रहा होगा। प्लीज इसे थोड़ा शेयर करिएगा ताकि हम इस तक इस प्रकार की वीडियो आप तक लाने के लिए मोटिवेटेड फील करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.